अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ने जा रहे हैं कि क्या आउटस्टैंडिंग क्वालिटीज़ होती हैं जो कि एक अच्छे बच्चों के लिटरेचर के अंदर मौजूद होनी चाहिए। इसका मतलब ये है कि कुछ किताबें ऐसी होती हैं जिनके अंदर बहुत सी अच्छी क्वालिटीज़ मौजूद होती हैं, कुछ किताबें ऐसी होती हैं जिनके अंदर आउटस्टैंडिंग क्वालिटीज़ मौजूद होती हैं। और उसके अंदर सबसे पहली क्वालिटी होती है कि जब बच्चे उन किताबों को पढ़ते हैं तो उनकी इमेजिनेशन जो है वो खुल जाती है और वो अपनी इमेजिनेशन के अंदर जो है बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ों को समझ सकते हैं। इसको हम कहते हैं ब्रॉडनिंग द होराइजन. इसका मतलब क्या है, हम बच्चों को ऐसी दुनिया, ऐसे इवेंट्स, ऐसी कहानियाँ बताते हैं जो हो सकता है वो फ़र्स्ट हैंड नहीं जानते हों। जब वो कहानियों से गुजरते हैं, उन लोगों को पहचानते हैं, उनके एहसास और जज्बात को पहचानते हैं और उन आ, के मसाइल को समझने की कोशिश करते हैं, तो बच्चे जो हैं उनके दिल में एम्पैथी पैदा होती है, वो लोगों के मसाइल को आ, समझ पाते हैं और उनकी तकलीफ़ को महसूस कर पाते हैं। सो हम इसको एम्पैथी कहते हैं। महसूस करना, एक्नॉलेज करना, अंडरस्टैंड करना किसी की तकलीफ़ को, किसी की स्ट्रगल को, किसी की जर्नी को। सो, अच्छे और आउटस्टैंडिंग लिटरेचर वो होता है जो बच्चों को ऐसा मौका दे कि वो ऐसे इवेंट्स और ऐसे लोगों तक पहुंच सकें और अपने अंदर वो एम्पैथी डेवलप कर सकें, अपनी सोच को ब्रॉड अप कर सकें और मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ों को एक्सेप्ट कर सकें। नंबर टू, आउटस्टैंडिंग लिटरेचर का एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है कि बच्चे उसे पढ़ के इंजॉय करें। डेफिनेटली हमें पता है कि हमारे पास बहुत सी ऐसी कहानियाँ मौजूद हैं, बल्कि ज़्यादातर कहानियों में ज़रूर एक थीम मौजूद होता है और थीम कौन सा होता है, स्पेसिफिकली मोरल रीजनिंग का, जिसके अंदर कोई हम नसीहत करना चाहते हैं। सो क्रिटिक्स ये कहते हैं कि जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं आ, या बच्चे जो होते हैं पाँच साल, छः साल, सात साल के बच्चे होते हैं, वो इंजॉय करते हैं ऐसे लिटरेचर को जिसके अंदर उन्हीं जैसा कोई कैरेक्टर मौजूद हो, वो वैसे ही हरकतें कर रहा हो, वो वैसे ही सिली एक्शंस कर रहा हो। और ज़रूरी नहीं है कि हर कहानी के एंड अप एक मोरल रीजनिंग के अंदर मौजूद हो। सो लिटरेचर के साथ बच्चों का कनेक्शन तभी बन पाता है जब वो उसको पढ़ना चाहें, उसको एंजॉय करना चाहें और उसको बार बार पढ़ें और उनको पढ़ के उसे मज़ा आए। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फीचर्स में आ, जो एक और फीचर आता है उसको हम कहते हैं ट्रुथफुल होना। यानी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वालिटी लिटरेचर का एक एलिमेंट ये है कि जो भी इवेंट्स उसमें बयान किए जाते हैं, जो भी रियलिटीज़ बयान की जाती हैं, ह्यूमन कंडीशन बयान की जाती हैं, वो लॉजिकल भी होनी चाहिए, वो जेन्युइन भी होनी चाहिए और वो बिल्कुल रिलेटेबल होनी चाहिए। वो ऐसी नहीं होनी चाहिए कि बच्चे उसे कतन रिलेट ना करें या उनकी रियलिटी से बिल्कुल ही अलग हों या ऐसी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रियलिटी हो जो उनकी उम्र के मुताबिक नहीं है या उनको सूट नहीं करती।
और क्या एक्स्ट्राऑर्डिनरी क्वालिटी हो सकती है? रिप्रेजेंट एक्सेलेंस। कुछ इस किस्म के वर्ड्स चूज़ किए जाएं या ऐसे विजुअल्स चूज़ किए जाएं जो कि बहुत क्रिएटिव तरीके से प्रेजेंट कर रहे हों कहानी के प्लॉट को, और जो करेक्टर हैं उनकी जो डिस्क्रिप्शन आ रही है वो कन्विंसिंग लगना शुरू हो जाए। वर्ड्स की ऐसी चॉइस हो जो कि राइम्स बन जाएं या उसमें से पोइटिक साउंड हमें पढ़ने में महसूस हो। तो the choice of word, the choice of dialogue जो है ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है। आउटस्टैंडिंग कैरेक्टरिस्टिक में अगला आता है इंटीग्रिटी। इंटीग्रिटी का मतलब है किताब एज अ होल क्या है, आ, उसकी तस्वीरें, उसका टेक्स्ट, उसका प्लॉट, उसके अंदर मौजूद करेक्टर्स, उसका साइज़, ये तमाम चीज़ें परफेक्ट हों और कमाल तरीके से बनाई गई हों और पूरी book as a whole book जो है वो पढ़ने और देखने और बार बार देखने के काबिल हो। इसको हम कहते हैं इंटीग्रिटी। ओरिजिनलिटी, इसका मतलब ये है कि जो आप थीम इस्तेमाल कर रहे हैं किताब में अपने एज अ राइटर या आप आ, उस किताब को पढ़ रहे हैं, उसके अंदर जो थीम है it should be a original theme, वो कोई कॉपीड या रिपीटेड थीम मौजूद ना हो आ, और ऐसा थीम हो जो बच्चों की इमेजिनेशन को ट्रिगर करे, आ, उनको एक फ्रेश पर्सपेक्टिव प्रोवाइड करे उन चीज़ों के बारे में जो वो ऑलरेडी जानते हैं, लेकिन किसी और पर्सपेक्टिव के थ्रू जब उसको पढ़ते हैं तो वो एक नई तरीके से उन चीज़ों को देखते हैं और सोचते हैं। आ, कुछ इस किस्म की चीज़ें प्रेजेंट की जाएं जो कि हैं तो कॉमन, लेकिन उसको अनकॉमन व्यू से प्रेजेंट किया जाए, that is known as originality. और these all are together what make a book outstanding literature book for children.